Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग Current Affairs को बहुत ही To The Point तरीके से डिस्कस करते हैं फॉर your prelims examination, कि ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं और उनमें भी एग्जैक्टली क्या है जो आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, राइट। आज का जो हमारा To The Point में टॉपिक है that is your SIPRI report, right? SIPRI, SIPRI report of 2023, right. तो चलिए बिना कुछ और बोले हम सीधा चलते हैं आज की इस टॉपिक के ऊपर, SIPRI Report 2023। अब देखो, जिन लोगों ने तैयारी करते हुए जिनको कुछ साल हो गए हैं, you must have come across such report, right. ये बेसिकली रिपोर्ट आपको बताती है कि वर्ल्ड में आर्म्स की डीलिंग के अंदर क्या चल रहा है, मिलिट्री एक्सपेंडिचर की डीलिंग्स के अंदर, मिलिट्री एक्सपेंडिचर के अंदर क्या चल रहा है, which country is the largest importer of arms, कौन सी country is the largest exporter of arm, किसका एक्सपेंडिचर बढ़ा है, किसका कम हुआ है, टॉप एक्सपेंडिचर कौन कर रहा है, है ना, और उनका कलेक्टिव डाटा क्या है, प्लस ये साथ में रिकमेंडेशंस भी देती है पॉलिसी के ऊपर। चलिए देखते हैं इसकी फुल फॉर्म क्या है कि Stockholm International Peace Research Institute report 2023। ये एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है which is dedicated to research into conflict, armaments, arms control and disarmament as well, right. कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1966 में स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर, ठीक है। और ये एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। ये जो रिपोर्ट है पर्टिकुलरली इसको कंट्रीज एक्चुअली यूज करती हैं। इन केस अगर आपको प्रीलिम के अंदर सवाल आता है कि which of the following country is the largest importer of arms, which of the following country is the largest exporter of arms, और कोई रिपोर्ट मेंशन नहीं हुई तो इसी रिपोर्ट के हिसाब से आंसर जाता है। ये इतनी रिलायबल रिपोर्ट है। ऑब्जेक्टिव क्या है इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का? That is कि to undertake research and activities on security, conflict, peace and provide policy analysis and recommendations. जैसे मैं आपको बोल रहा था कि रिकमेंडेशंस भी देती है एंड रिकमेंडेशंस। ग्लोबल डाटा देखते हैं इसका। ये बोल रहा है कि न्यू हाई रीच हुआ है ग्लोबल मिलिट्री स्पेंडिंग में, that is 2240 billion US dollars, है ना, इन 2022। ये आपको uh, याद रखने की जरूरत नहीं है, ये फैक्ट ऐसा नहीं है, बस इसमें यह है कि नई और ज़्यादा पैसा, अब तक का सबसे हाईएस्ट पैसा जो है वो लगना शुरू हुआ है। टॉप 5 मिलिट्री स्पेंडर्स कौन है? US, China, Russia, India and Saudi Arabia. Top 3 कौन है? US, then we have China, then we have Russia, और चौथे नंबर पे इंडिया और पांचवें नंबर पे सऊदी अरेबिया। अब जो पहली तीन कंट्रीज हैं रिपोर्ट के हिसाब से, they spend around 56% of the total expenditure. More than half of the world's military expenditure is done by these three countries, 56%. और टॉप 5 जो हैं, the 5 countries accounted for 63%.
of the world's military spending. So however India बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में स्पेंड करता है मिलिट्री के ऊपर, ऑलमोस्ट 2% of our expected GDP of 23-24, right, 2% उसका मिलिट्री पे लगा रहे हैं, है ना। उसमें से भी more than half is going towards, uh, pensions and, uh, salaries, है ना। फिर भी ये ग्लोब उसके इनके कंपैरिजन में इट इज नथिंग, है ना। तो ये तीनों मिलके दे स्पेंड अराउंड 56% और बा-, बाकी बचे हुए पांच, टोटल 5, दैट इज 63%। एक जो इसमें यूनिक सी एंट्री है दैट इज सऊदी अरेबिया पांचवें नंबर पे, कि fifth largest spender in the world is Saudi Arabia. तो ये थोड़ा ध्यान में रखने वाली चीज़ है, अगर एग्जाम में कहीं आता है तो अगर कोई कहीं घूमोगे तो यहीं घूमोगे, या कंफ्यूज होगा कि चाइना को वो नंबर 1 बोल देगा या रशिया को नंबर 1 बोल देगा क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है यूक्रेन के साथ में। तो ये सब थोड़ा बहुत यहाँ पे खेला जा सकता है, यहीं पे सवाल बन सकते हैं। आपका काम सिर्फ यहाँ पे इतना है कि आप इसको स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से टॉप 5 जो है उसे आप याद कर लो and then you are good to go. Top 5 arm importers, import किसने किया in the last 5 years? Number 1 India, 11% of the arm जो इंपोर्ट हुए हैं पूरे वर्ल्ड में वो आपको इंडिया ने, इंडिया ने किए हैं। Then we have Saudi Arabia, then we have Qatar, Australia and China. That means India, then we have Saudi, then we have Qatar, then we have Australia and we have China. इसकी ऐसी कुछ एब्रीविएशन बनती है कि इंपोर्टर्स कौन-कौन है लार्जेस्ट, वो ये लोग हैं, है ना। ऑस्ट्रेलिया आपने याद रखना है ये थोड़ा, और कतर भी आपने याद रखना है, ये थोड़ा सा यूनिक एंट्री है इसके अंदर क्योंकि ला-, लार्जेस्ट एक्सपेंडिचर की लिस्ट में ये लोग नहीं आए हैं ये दोनों, पर ये लार्जेस्ट इंपोर्टर्स की कैटेगरी में आए हैं। जो second largest supplier of arms था that is France, right, and number 1 पे we have US, it remain the world's largest military spender, है ना, और एक्सपोर्टर भी जो है, uh, surpassing the US. US is the third one, uh, I am really sorry, US is the third one, France is the number 1 and China is the world's second largest military spender allocated, right. थोड़ा सा और इसको आसान भाषा में देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा डेटा हो गया ये, एक एक करके उठाते हैं इसको। Next we have Europe. There was a 13% rise in defence spending in Europe, the steepest in at least 30 years. ये not, not important, ये फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। Russia military spending grew by an estimated 9.2% in ten, uh, 2022. Russia की मिलिट्री स्पेंडिंग जो है 9.2% इंक्रीज हुई है। अब देखो इस वाले फैक्ट को आप मेंस में यूज कर सकते हो, राइट। अगर हम इकोनॉमी की बात करते हैं तो ये सीधा सीधा अकॉर्डिंग टू SIPRI Report 2022 के अंदर रशिया का जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है इट रोज बाय 9.2%, राइट। इस तरीके की इंफॉर्मेशन को आप यूज कर सकते हैं कि कैसे ये इकोनॉमी का फायदा करता है, कैसे ये नुकसान करता है, कहाँ का पैसा निकल के किधर को जा रहा है, है ना। तो ये सब चीजें जो हैं आप इन फैक्ट के थ्रू यूज कर सकते हो। ये हमने देख लिया कि यूएस, uh, लार्जेस्ट मिलिट्री स्पेंडर है, राइट।
China, it remained the world second largest military spender, अभी हमने देखा था, और इनका कितना बजट है? 292 बिलियन डॉलर्स इन 2022। पहली वाली स्टेटमेंट क्या बोलती है? France was the second largest supplier of arms with a 29% share, surpassing the US which stood at 11%. तो यूएस को सरपास करके फ्रांस अब ऊपर वाली पोजीशन पे आ गया, ये कहने का मतलब है स्टेटमेंट का। India's military expenditure rose by 6% in 2022, an important fact है ना, ये भी SIPRI रिपोर्ट हाईलाइट कर रही है कि India's military expenditure rose by 6% in 2022। The country stood as the fourth highest spender in the world, ये हमने देख लिया। कितनी है मिलिट्री एक्सपेंडिचर इसकी? 81.4 बिलियन डॉलर्स, और चाइना की कितनी थी? 292 बिलियन डॉलर्स, राइट। तो आप देख रहे हो तीन गुना से ज्यादा, राइट, तीन गुना, लगभग लगभग तीन गुना से साढ़े तीन गुना एक्सपेंड, एक्सपेंडिचर है चाइना का इंडिया के मुकाबले। तो ये भी इस रिपोर्ट के थ्रू हाईलाइट हो रहा है। चाइना का कितना है यहाँ पे? Almost 3.5 times. The increase in India spending shows the effects of its border tension with China and Pakistan. अब अल्टीमेटली जब मिलिट्री एक्सपेंडिचर हो रहा है तो हम बॉर्डर ही प्रोटेक्ट करते हैं, सोवरेनिटी प्रोटेक्ट करने के लिए वी प्रोटेक्ट our borders कि तुम उस पार रहो हम इस पार रहेंगे, इधर आने की जरूरत नहीं है, राइट। सो वो अगर चाइना और पाकिस्तान के साथ में अगर आपको बॉर्डर एक्टिव मिलेगा तो आपको एक्सपेंडिचर भी ज्यादा देखने को मिलेगा। India's expenditure on equipment upgrades for the armed forces and strengthening military infrastructure along its disputed border with China accounted for 23% of its total military spending in 2022. तो ये बोल रहे हैं कि चाइना के साथ में जितना हमारा टकराव चल रहा है उस बेसिस के ऊपर हमें 23% ऑफ द मिलिट्री स्पेंडिंग उधर को करनी पड़ती है रिपोर्ट के थ्रू, है ना। इंपोर्ट्स की बात करें, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आर्म्स इंपोर्टर है। However India's arms report fell 11% between 2013 से 17 एंड 2018 से 22, है ना। इन दो के बीच में 11% का जो है फॉल देखने को मिल रहा है। और हम क्योंकि अभी जो रिपोर्ट है ये 5 साल की रिपोर्ट आपको देखने को मिल रही है कि लास्ट 5 इयर्स, हमने स्टार्टिंग में भी देखा था, लास्ट 5 इयर्स की यहाँ पे बात हो रही है। Reasons for decline, India has taken a raft of measures over the last 4 to 5 years to boost self reliance. तो मैं वही आपको बताया, आत्मनिर्भर भारत, उसकी वजह से जो है आपको 11% फॉल देखने को मिला है। नाउ दिस इज समथिंग जो आप अगर आत्मनिर्भर भारत की कोई सक्सेस स्टोरीज के बारे में या कोई सवाल आता है या कहीं पे एसे के अंदर आप मेंशन करना चाहो तो दिस इज द थिंग जो आप डायरेक्टली SIPRI Report 2023 के नाम से मेंशन कर सकते हो कि सेल्फ रिलायंस एंड डिफेंस के बूस्ट देने के चक्कर में हमारा जो आ, फायदा हुआ दैट इज कि हमारा आर्म्स इंपोर्ट 11% से फॉल कर गया है। हाउएवर अभी भी हम टॉप पे ही हैं, राइट। और हमारा शेयर कितना था? 11% ही था, आई गेस 11% शेयर था हमारा।
These include creating separate budget for buying locally made military hardware, increasing FDI from 49% to 74%, notifying hundreds of weapons and systems that cannot be imported and are planned to be indigenized over the next 5 to 6 years. कि there will be certain equipment जो सिर्फ इंडिया में ही प्रोड्यूस होंगे, वही हम यूज़ करेंगे, है ना, और हम इंसेंटिवाइज कर रहे हैं कि यहीं पे प्रोड्यूस करो, तो इस वजह से हमारे को जो है ओवरऑल इंपोर्ट्स जो है कम होते हुए दिख रहे हैं। एक बार हम इंडिया की बजट के हिसाब से देख लेते हैं, एज पर बजट क्या डिफेंस स्पेंडिंग है। अभी जो रिसेंट बजट आया था, जो पुराना बजट है, लास्ट ईयर बजट है, दैट इज कि उसके अंदर एलोकेटेड 5.25 लैक्स है ना, उससे पहले 4.78 लैक्स है और उससे पहले 4.71 लैक्स है ना, तो इतना इतना हम उसके ऊपर स्पेंड कर रहे हैं। दिस ईयर्स डिफेंस बजट है ना, वो आपका जैसे हर साल रहता है कि प्रोजेक्टेड जीडीपी का 2% ही आपको लगभग जो है मिलिट्री स्पेंडिंग के अंदर, और इस साल जो है वो इंक्रीज भी हुआ है। क्यों? क्योंकि चाइना के साथ में टेंशन है, और हमने अभी देखा था कि चाइना के साथ में अगर टेंशन चल रहा है तो उसकी वजह से हमारे मिलिट्री स्पेंडिंग जो है वो इंक्रीज हुई है। It is about 6% higher than last year's budget estimates and about 8% more compared to the revised estimates, है ना। मेजर कहां पे जाता है? Salaries and pensions remained the largest expenditure category in Indian military budget and accounted for around half of all military spending. ये भी एक कारण है कि चाइना अगर 292 बिलियन खर्च कर रहा है तो उसके जो उसकी जो फोर्सेस हैं, कहा जाता है कि they are not that well in their mental strength, है ना, और जो as one to one combat करना ये उस टाइप की चीज़ है, वो इक्विपमेंट बेस्ड उनका ज़्यादा रहता है। इंडिया के अंदर we are so proud of our soldiers, right, कि उनका टेम्परामेंट ऐसा है कि वो कहीं भी भिड़ जाते हैं, किसी से भी भिड़ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको वो थोड़ी सी झलक देखने को मिलेगी कि हमारा जो मेजर एक्सपेंडिचर है वो पर्सनल्स के ऊपर लग रहा है, right. And that is all for today's topic. थोड़ा सा लेंदी हो गया, बीच में थोड़ी सी कंफ्यूजन भी इसके अंदर आई थी, पर मेजर पार्ट हमने यही याद रखना है, लार्जेस्ट इंपोर्टर कौन है, एक्सपोर्टर कौन है, एक्सपेंडिचर कौन कर रहा है, जो बीच में कतर और ऑस्ट्रेलिया जैसी एक टेढ़ी मेढ़ी सी एंट्री आई थी वो आपने याद रखनी है, SIPRI Report कौन देता है वो याद रखनी है, इंडिया का एक्सपेंडिचर चाइना के मुकाबले कितना है, ये सब आप सिक्योरिटी के अंदर जो है वो यूज कर सकते हो। Thanks for watching. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point, जो कि आपको आपके प्रीलिम जर्नी के लिए प्रिपेयर करती है। This is Abhimanyu IAS, which has uh, an experience of more than 23 years in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. Thank you so much for watching.